क्या बोलती पब्लिक, एकदम बढ़िया। तो कैसे आप सभी लोग, उम्मीद करता हूं सभी कोई स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी पढ़ाई लगातार जारी रखेंगे। मैं हूं किशन पांडे और यह है सबसे नंबर वन एजुकेशन का बेस्ट प्लेटफॉर्म। I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और लगातार क्लासेस को रिवाइज कर रहे होंगे। लगातार आपकी भारी डिमांड थी सर, करंट इलेक्ट्रिसिटी में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक अगर कोई है तो किरचॉफ लॉ ही आप सभी को पता है, और इससे Numerical आपके एग्जामिनेशन में आने फिक्स हैं। तो बड़े-बड़े सर्किट को कैसे सॉल्व करेंगे, क्या ट्रिक होना चाहिए और बड़े-बड़े सर्किट में से आप करंट की वैल्यू आसानी से बिल्कुल इजीली तरीके से कैसे सॉल्व कर पाएंगे, आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं। ये वीडियो बहुत कम समय के लिए होगी, लेकिन किरचॉफ लॉ पे अगर आपको कभी भी बड़े से बड़ा भी सर्किट देता है तो आप चुटकियों में सॉल्व कर पाएंगे। तो इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, किरचॉफ के सेकेंड लॉ की हम बात करेंगे, जहां से लगातार न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं और आप लगातार लूप का डायरेक्शन भूल जाते हैं, आपको सर्किट सॉल्व करने में दिक्कत आती है। तो आपको सिर्फ दो स्टेप का ध्यान देना है, सिर्फ और सिर्फ दो स्टेप का ध्यान देना है। एक तो सबसे पहले आपको लूप को पकड़ना है कि लूप का डायरेक्शन क्या होना चाहिए। उसके बाद आपको ये समझ में आना चाहिए कि अगर लूप करंट के डायरेक्शन में चल रहा है तब हम V का मान क्या लेंगे, यानी कि I R जिसे हम कहते हैं उसका मान क्या लेंगे, और बैटरी की वैल्यू, हम EMF की वैल्यू क्या लेंगे। ये दो बातें आपको सिर्फ ध्यान देनी है और ये दो कंसेप्ट को सिर्फ याद रखिएगा, आप जिंदगी भर किरचॉफ का नियम मरते दम तक नहीं भूलेंगे मेरे दोस्त। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको सिर्फ इस बात का ध्यान देना है कि अगर करंट और लूप का डायरेक्शन, करंट और लूप का डायरेक्शन अगर सेम हुआ, अगर करंट और लूप का डायरेक्शन सेम हुआ तो V की जो वैल्यू आप लेंगे वो नेगेटिव लेंगे, याद रखिएगा। V की जो वैल्यू लेंगे यानी कि माइनस में I R होगा, ठीक है, हमेशा ध्यान रखेंगे। हमने आपसे कह दिया कि अगर करंट और लूप का डायरेक्शन सेम होगा तो V की वैल्यू हम क्या लेंगे मेरे भाई, नेगेटिव लेंगे। इस बात को आप बिल्कुल याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ठीक इसी का अपोजिट, अगर करंट और लूप का डायरेक्शन अपोजिट होगा तो V की वैल्यू आपको प्लस में I R लेना है। अब पूरे सर्किट में या तो आपको रेजिस्टेंस और करंट दिया रहेगा यानी कि I R दी रहेगी, या तो आपको बैटरी दिया रहेगा। जैसे इस वाले में हम देखेंगे हमारे पास लूप क्या है, तो लूप को समझने से पहले मैं आपको बता देता हूं लूप आप कैसे डिसाइड करेंगे और लूप का डायरेक्शन कैसे डिसाइड करेंगे। तो हमेशा याद रखेंगे, तो मैक्सिमम आपके लिए सिंपल तब हो जाता है जब प्रयास करिए कि लूप का जो डायरेक्शन हो, पहला स्टेप ये है कि मैक्सिमम केस में होता है कि लूप का डायरेक्शन आप वैसे तो फ्री है, आप फ्री हैं, लूप का डायरेक्शन चाहे आप करंट की डायरेक्शन में ले सकते हैं, चाहे करंट के अपोजिट, वैल्यू आपकी सेम आनी है, आंसर आपका सेम आना है। लेकिन फिर भी अगर हम कहेंगे कि आपको सिंपल करना है तो अपो-, करंट के अपोजिट डायरेक्शन में कर लीजिए, थोड़ा सा आपके लिए सरल हो जाएगा। कैलकुलेशन की बात करें, जैसे इसमें हमारे पास एक लूप है, जहां से आप स्टार्ट करें A F C B A. मैं थोड़ा सा स्पीड चल रहा हूं क्योंकि मुझे पता है कि अगर इस वीडियो को आपने देख लिया मेरे भाई तो आप कुछ ही समय में आप इससे ज्यादा Numerical की प्रैक्टिस अगर अपने नोटबुक पे करेंगे तो आप ज्यादा से ज्यादा Numerical की को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। इसमें जैसे दो लूप हैं, हम तीन लूप भी ले सकते हैं, चार लूप भी ले सकते हैं, ऐसे न जाने कितने लूप ले सकते हैं। जैसे हमारा हो गया A F C B A, जहां से आप स्टार्ट करिए वो हो गया। अब जैसे इसमें लूप का डायरेक्शन ये दिया है, ये पहला लूप हो गया हमारे पास, ये दूसरा लूप हो गया।
पहले एक एक करके आपको लूप को सॉल्व करना है। अब जैसे पहले लूप में कितनी आ रही है, एक बैटरी आ रही है, दो रेजिस्टेंस आ रहा है, ठीक है, और दो करंट आ रही है। और फिर अगर हम दूसरे लूप की बात करें तो इसमें भी ऊपर वाला तो कॉमन हो गया और ये हमारे पास एक बैटरी और एक रेजिस्टेंस आ रहा है। यानी कि अब आपको क्या करना है, उन्होंने कहा था किरचॉफ का सेकंड लॉ जो होता है वो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी पे बेस्ड है, और उन्होंने कहा था कि algebraic sum of all potential यानी कि V equal to I R sigma V या फिर sigma equal to I R equal to zero होता है, ठीक है। तो चलिए चर्चा करते हैं इस पे। अब जैसे हमने ये कर लिया, आपको ध्यान देना करंट और लूप, जैसे ये लूप है, ये लूप ऐसे घूमेगा, यूं यूं यूं, ये लूप ऐसे घूमेगा, याद रखेंगे, ये लूप का डायरेक्शन ऐसे यू यू ऐसे ऐसे घूमता रहेगा, ठीक है। अब आप देखेंगे यहाँ पे लूप का डायरेक्शन और इसमें देखेंगे करंट का, ठीक है। तो सबसे पहले डिसाइड कर लेते हैं, करंट का डायरेक्शन हमेशा, जो करंट का डायरेक्शन होता है वो पॉजिटिव से निकलता है और करंट जो है नेगेटिव टर्मिनल की तरफ आती है, हमेशा याद रखेंगे, ठीक है। हमेशा छोटे वाले सिरे को माइनस और बड़े वाले सिरे को प्लस कहते हैं, ठीक है। करंट हमेशा प्लस से निकलेगी, माइनस की ओर आएगी, ठीक है। अगर करंट यहाँ से I one निकली, जैसा आपकी देख पा रहे हैं स्क्रीन पर, I one निकली, I one इस वाले पॉइंट पे पहुंची। अब हमें जरा बताइए, किरचॉफ का फर्स्ट लॉ क्या कहता है कि अगर यहाँ पे करंट पहुंचा तो करंट यहाँ पे दो पार्ट में डिवाइड हो गया। अगर करंट यहाँ से आई आ रही थी तो यहाँ से जाएगी I one, यहाँ से जाएगी क्या आई टू जाएगी, क्योंकि करंट दो बराबर भागों में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। इसका अपोजिट अगर दोनों करंट आएगी I one I one I one I two इधर से आएगी तो यहाँ से I one plus I two जाएगी इस वाले सिरे से, ठीक है। चलिए, algebraic sum of all current at any junction, ठीक है, इज इक्वल टू जीरो। चलिए तो हम इसमें बात कर लेते हैं। करंट यहाँ पे पहुंची, करंट दो भागों में डिवाइड हो गई, यानी कि I one की वैल्यू आई टू और I three में डिवाइड हो गई। आई टू इधर गई और आई टू इधर चली आई और I three इधर गई और इधर चली आई, ठीक है। तो हमारे ये करंट का डायरेक्शन तो सिंपल हो गया। अब चलते हैं एक एक लूप लेके एक एक को सॉल्व करते हैं, ठीक है। नॉर्मल कह सकते हैं at a point C, at a point C, C पे आप देखेंगे तो आपको सी पे क्या मिल रहा है, I one equal to I two plus I three, I two plus I three. इसको आप इक्वेशन फर्स्ट मान लीजिए। अब आप किसी भी एक लूप को लेके सॉल्व करिए और आपका आंसर आ जाएगा। सिर्फ आपको ध्यान ये देना है और एक ध्यान देना बैटरी में। अगर लूप का डायरेक्शन नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ, जैसे ये घूमा नेगेटिव से पॉजिटिव, जो लास्ट वाला होगा, अगर आप बैटरी को ले रहे हैं, बैटरी का डायरेक्शन किधर लें, माने कि ई की वैल्यू कब प्लस ले कब माइनस ले, तो मैं आपको बता देता हूँ ई की वैल्यू आपको कब प्लस लेना है। अगर लूप के डायरेक्शन में इधर से इधर चल रहे हैं आप, तो प्लस से माइनस की ओर जो आखिरी वाला होगा माइनस होगा। अगर आप इधर चल रहे हैं तो माइनस से प्लस, बाद वाला कौन मिला, आफ्टर वाला प्लस, तो यहाँ हो जाएगा प्लस। यहाँ पे देखेंगे वही करेंगे, यहाँ पे हमने ऐसे घुमाया, करंट का डायरेक्शन इधर और लूप का डायरेक्शन इधर और करंट का डायरेक्शन इधर है, ठीक है। हमने आपसे कहा करंट और लूप का डायरेक्शन अगर सेम होगा तो वी की वैल्यू माइनस I R होगी, लेकिन बट मेरे भाई यहाँ पे करंट का डायरेक्शन इधर है और लूप का डायरेक्शन अपोजिट है, तो वी की वैल्यू प्लस होगी, यानी कि आई टू इंटू टू की वैल्यू क्या होगी, टू I one. यानी कि यहाँ पे लिख लीजिए लूप फर्स्ट, लूप फर्स्ट में टू इंटू आई टू, ये प्लस में हो गया। अब ये घूमा यू यूं, अब ये जब ये घूमेगा तो ऐसे घूम के इधर जाएगा। अब लूप का डायरेक्शन इधर है, जरा ध्यान से देखिए। अब हमारे पास जो लूप का डायरेक्शन है ऐसे घूमेगा, लूप का डायरेक्शन इधर है, करंट का डायरेक्शन भी इधर है। मैंने आपसे कहा कि लूप और करंट का डायरेक्शन अगर सेम हो तो वी की वैल्यू यानी कि I R की वैल्यू माइनस लेंगे। तो यहाँ पे I three into three minus में थ्री आई थ्री, और जब ये लूप का डायरेक्शन इधर माइनस से प्लस की ओर जा रहे हैं तो जो बाद वाला होगा प्लस, तो वैल्यू प्लस हो जाएगी, यानी कि प्लस वन हो जाएगा, इज इक्वल टू जीरो कर लेंगे, बराबर बात है। इसी चीज को ऐसे लिख सकते हैं, two I two minus three I three equal to minus में वन, इक्वेशन इसको फर्स्ट मान लेंगे। फॉर लूप सेकेंड, अब हम बात कर लेते हैं for loop second we have, हमें क्या मिलेगा जरा ध्यान से देखिए। लूप सेकंड, लूप का डायरेक्शन इधर है, जब हम माइनस से प्लस की ओर जाते हैं तो बैटरी अगर प्लस बाद में मिलेगी तो प्लस लेंगे, तो टू की वैल्यू, ई की वैल्यू टू हो जाएगी, तो टू को लेंगे प्लस में, ठीक है। अब हमारा लूप का भी डायरेक्शन सेम है, करंट का भी डायरेक्शन सेम है। देखो लूप इधर जा रही है, करंट भी इधर जा रही है, तो फोर इंटू आई वन कितना होगा, माइनस में होगा, ठीक है, माइनस में फोर आई वन, ठीक है। अब यहां से इसे लूप घूमेगी, इधर जाएगी, लूप हमारा घूमेगा तो ऐसे ही तो जाएगा, ये लूप ऐसे घूमा यूं यूं, लूप का डायरेक्शन इधर है, करंट का डायरेक्शन भी सेम है, तो आई टू इंटू टू की वैल्यू क्या होगी, माइनस, तो लिख लेंगे माइनस में टू आई टू, माइनस में two I two equal to zero, ठीक है। आराम से देख लेंगे, ठीक है, चाहे आप टू कॉमन ले लीजिए, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर और ये टू वन जा टू, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, माइनस में टू आई वन माइनस में I two equal to minus में वन, माइनस कॉमन लेंगे तो two I one plus I two equal to में वन, यही तो होगा, two I one plus I two equal to हमारे पास ये आ जाएगा। क्लियर इतनी बात, इक्वल टू वन। अब आप आराम से देख सकते हैं कि फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, इसको सेकंड मान लीजिए। अब आप देखेंगे जहां पे आई वन है वहां पे हम I two plus I three लिख सकते हैं। क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि जो हमारे पास एक इक्वेशन और बना है वो आई टू आई थ्री के टर्म में है, इस वजह से टर्म होने की वजह से हम इस वाले को हम क्या लेंगे, जहां जहां हमारा I one है वहां वहां I two plus I three ले सकते हैं, ठीक है। तो हम लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन फर्स्ट, ठीक है। तो यहां से हम क्या काम करेंगे, two I one plus I two plus में I two equals to one. हमारे पास क्या मिलेगा, टू का मल्टीप्लाई कर देंगे, two I one plus sorry two I two, ये हमारे पास ये आई टू है, आई टू प्लस आई थ्री है ना, I two plus I three, I two plus में आई थ्री, ठीक है। Two I two plus two I three प्लस में I two equals to one है, ठीक है। टू आई टू और एक आई टू पहले से था, three I two, three I two plus two I three equals to one. Equation हमारे पास क्या आ जाएगा, थर्ड। बस खत्म हो गया। हमेशा आपको क्या काम करना, जितने लूप होंगे उतने इक्वेशन बनेंगे, याद रखिएगा हमेशा जितने लूप होंगे उतने इक्वेशन बनेंगे आपके, और जितने इक्वेशन बनेंगे उन्हीं इक्वेशन को सॉल्व करके आपको करंट की वैल्यू हमेशा निकालनी रहती है, या फिर कभी-कभी कह देता है कि वोल्टेज की वैल्यू, वी की वैल्यू आपको फाइंड करनी रहती है ऑफ ईच, ईच लूप, ऐसे दे देता है। तो अगर आप करंट की वैल्यू निकाल देंगे तो V equal to I R होता है, आराम से आप निकाल ले जाएंगे, ठीक है। अब लिखेंगे हमारे पास दो इक्वेशन आ गया, from equation third and second, third equation लिख लो पहले, three I two plus two I three equals to one है, नीचे क्या लिखेंगे, two I two, two I two minus में three I three equals to minus में वन। हमारे पास इक्वेशन आ गया, जरा ध्यान से देखिए। अब नॉर्मल अगर आप इस चीज को देख पाए तो नॉर्मल इस इक्वेशन को आप ऐसे सॉल्व नहीं कर सकते, तो एक तरीका होना चाहिए इन दोनों में से कोई एक वैल्यू सेम हो जाए। तो अगर इसमें हम टू का मल्टीप्लाई कर दें और इसमें थ्री का मल्टीप्लाई कर दें तो थ्री टू जा सिक्स हो जाएगा, तीन दूना छह हो जाएगा, और इसमें थ्री का मल्टीप्लाई करेंगे थ्री टू जा सिक्स ही हो जाएगा। हम आराम से शुरू कर, कर सकते हैं, ऐसा कह सकते हैं on multiplying two on multiplying three we have क्या मिलेगा हमको, टू का मल्टीप्लाई इसमें करेंगे तो हमारे पास क्या मिल जाएगा, थ्री टू जा कितना हो जाएगा मेरे भाई, सिक्स आई टू हमारे पास ये आ जाएगा, प्लस टू टू जा four I three equals to two, two का गुणा इसमें कर दिए, थ्री का मल्टीप्लीकेशन करेंगे सिक्स आई टू, देखो ध्यान से आ गया, थ्री थ्री जा नाइन माइनस में नाइन आई थ्री, क्लियर है बात, इक्वल टू थ्री वन जा थ्री माइनस में थ्री आ गया। यहां तक सबको क्लियर है बेटा। अब आप इसमें आराम से इसको सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, चाहे जो करिए कोई इश्यू नहीं है। अब आप इसको आराम से सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब यहाँ पे सब्ट्रैक्ट करेंगे, जो प्लस रहेगा माइनस, ये माइनस रहेगा तो प्लस, और ये माइनस था तो ये हमारा प्लस हो जाएगा, ठीक है। ये पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा, ये कितना आ जाएगा, ये प्लस में था नौ चार तेरह, thirteen I three, thirteen I three equals to three two five हो जाएगा। I three की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव बाई थर्टीन। बोलो यहां तक सबको क्लियर है बेटा। हमेशा आपको यही बात ध्यान देनी है, हमेशा आपको बात ध्यान देनी है कि दो इक्वेशन बनेंगे और उस दो इक्वेशन में से कोई एक वैल्यू कटने के लिए आप अपने सुविधा के लिए, प्रोसेस के लिए ऐसा मल्टीप्लीकेशन कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। अब हमारे पास अगर I three आ गया है, ध्यान से देखिए I three आ गया तो I three की वैल्यू चाहे आप इस इक्वेशन में रख दीजिए, चाहे आप इस इक्वेशन में रख दीजिए, आपको आई टू की वैल्यू मिल जाएगी। और अगर आपको I one find करना है, इसमें हमें क्या निकालना था, I one I two and I three, हमें आई थ्री निकालनी थी। तो जब I one I to निकल जाएगी तो हम ऐड कर लेंगे। तो फटाक से सभी बच्चों को आंसर बताना है कि I one की वैल्यू क्या होगी और आई टू की वैल्यू क्या होगी। सभी को कमेंट सेक्शन में प्लीज बताना है, है ना। होप्स हो कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। क्यों मैंने ऐसे बनाया स्पेशल वीडियो, ताकि आपको करंट का डायरेक्शन, लूप का डायरेक्शन, लूप का डायरेक्शन हमेशा याद रखिएगा कि लूप और करंट का डायरेक्शन आप सेम भी ले सकते हैं, अपोजिट भी ले सकते हैं, लूप का डायरेक्शन आप कुछ भी ले सकते हैं। याद रखिएगा जो सर्किट जो लूप ले रहे हैं उसमें जितने भी आपके करंट और रेजिस्टेंस आते हैं उसको कैलकुलेट करना है और आपकी बैटरी जितनी आती है उसमें कैलकुलेट करना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे करंट और लूप का डायरेक्शन अगर सेम हो तो वी की वैल्यू आपको नेगेटिव लेनी है, अगर करंट और लूप का डायरेक्शन अपोजिट होगा तो वी की वैल्यू आपको पॉजिटिव लेनी है। यही अगर हम बैटरी की बात करेंगे, अगर ये लूप माइनस से प्लस की हो जा रहा है तो वैल्यू हम माइनस लेंगे, इसलिए वजह से सॉरी माइनस से प्लस जा रहा है तो वैल्यू प्लस लेंगे, जैसे हमने यहाँ पे प्लस लिया। और अगर हम यह इधर से इधर जाते, जैसे इस वाले में ये घूमे इधर, इधर से इधर जा रहे हैं तो माइनस से प्लस क्यों जा रहे हैं, इस वजह से इस इक्वेशन में भी हमने प्लस लिया, ठीक है। और I R की वैल्यू हमेशा आपको ढूंढनी है, करंट कौन सी बह रही है, करंट का डायरेक्शन क्या है। करंट का डायरेक्शन हमेशा याद रखिएगा, करंट हमेशा पॉजिटिव से निकलेगी और निगेटिव की तरफ कन्वर्ट होगी। और अगर कहीं पे जंक्शन मिल गया तो करंट दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगी। अगर कहीं यहाँ पे होता तो यहाँ पे भी इधर और इधर दो पार्ट में डिवाइड हो जाती, ठीक है। इस चीज को याद रखेंगे। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और ऐसे ढेर सारे Numerical है जिनको आप सॉल्व करेंगे और उसका कमेंट सेक्शन में आंसर बताएंगे। अब इसमें भी आप करंट का डायरेक्शन यानी कि लूप का डायरेक्शन कुछ भी फाइंड कर सकते हैं, लूप का डायरेक्शन आप कुछ भी ले सकते हैं, तो इसको भी सॉल्व करिएगा बहुत आराम से, ठीक है। होप्स हो कि ये वीडियो आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगी। हमेशा Kirchhoff's Law में सिर्फ आपको सिर्फ, सिर्फ आपको इसमें प्रॉब्लम होती है, वो भी करंट और लूप के डायरेक्शन में, ठीक है। तो I hope इसके बाद आपको डाउट नहीं रहेगा। तो वीडियो को सभी लोग लाइक करिएगा। अगर फिजिक्स में किसी भी ऐसे छोटे मोटे टॉपिक में आपको प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, उस पर टॉपिक पे वीडियो आपको मिल जाएगी। मिलते हैं आपसे छोटे से ब्रेक के बाद। Thank you so much प्यारे बच्चों, अपना प्यार और सपोर्ट ऐसे बनाए रखिए। Love you all, take care, जय हिंद, जय भारत।